नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा, आप सभी को मेरा नमस्कार और हमारे शब्द ज्ञान चैनल में दिल के गहराइयों से आप सभी का है अभिनंदन। तो मेरे दोस्तों, आज जो हम बताने जा रहे हैं वो 2019 का व्रशिचक राशि का राशिफल बताने जा रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, विस्तार से सुने। लेकिन दोस्तों, पहले हम आपको बता दें कि यदि आपने हमारा शब्द ज्ञान चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे शब्द ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको समय समय पर हमारी आने वाली ऑडियो वीडियो देखने के लिए मिलती रहे। अगर आपकी कोई भी समस्या है तो मुझे आप कमेंट करें और जो भी आपको हमारी ऑडियो या वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। व्रशिचक राशि के स्वामी वैसे तो मंगल माने जाते हैं और पाए इस राशि के चांदी के माने जाते हैं। यह मंगल की स्वराशि मानी जाती है, उत्तर दिशा की स्वामिनी मानी गई है। इस राशि के संतान अधिक होती है। यह एक बार जो निश्चय कर लेती है फिर उसको बदल पाना नामुमकिन होता है, यानी कि असंभव होता है। आपने जो निश्चय पर ये अटल रहती है, ये इस राशि का विशेष गुण माना जाता है। इस राशि के द्वारा गुप्त अंगों पर विचार किया जाता है। स्पष्टवादिता इसका एक और विशेष गुण माना जाता है। पीछे पीठ पीछे बुराई करना या पीछे वार करना इस राशि का स्वभाव नहीं होता है। स्वभाव की कड़वी होती है। इसकी बात बीछू के डंक के समान लगती है। इसका शब्द कड़वा होता है। स्वभाव से जिद्दी हटी होती है। कुछ सनकीपन भी स्वभाव की होती है। धुन सवार होने पर कुछ भी कर सकती है। हानि हो या लाभ, इसका कोई विचार नहीं करती है। यह राशि हमेशा कठोर मानी जाती है। इसका दिल निर्दयी और कठोर होता है। बड़े से बड़ा सदमा यूं ही चुपचाप बर्दाश्त कर लेती है। यह राशि अपने विचार निश्चय पर अटल रहती है। एक बार किसी पर अगर वार कर दे या किसी से दुश्मनी हो जाए तो उसे भुलाना नामुमकिन होता है। उससे हमेशा दुश्मनी बनाए रखती है।
कड़े स्वभाव के कारण पारिवारिक जीवन कलहपूर्ण बना रहता है। धार्मिक प्रवृत्ति ज़्यादा रहती है। सोच समझकर खर्च का निर्णय और दूरदर्शी से नाम काम लेना इस राशि का विशेष गुण माना जाता है। अब हम बताएँगे 2019 में व्रशिचक राशि वालों को क्या मिलेगा, क्या राशिफल और कैसा रहेगा। तो सुनो 2019 में व्रशिचक राशि वालों, राहु की दशा आठवें भाव में चलते थोड़ा मानसिक तनाव बढ़ाएगी, जिससे शरीर में आलकस, सिर दर्द, चिंता, शरीर में छोटी मोटी बीमारी भी हो सकती है। बाकी कल जो होगा आने वाले समय में, यानी कि धन से नुकसान भी हो सकता है। बाकी आपको नौकरी, बिजनेस, व्यापार में, दुकान में अच्छा खासा लाभ मिलेगा। घर में कोई मंगल कार्य होगा, जो रुके हुए कार्य हैं वो संपूर्ण होंगे। मुकदमे में आपको जीत मिलेगी। अगर किसी से बाहर विदेश यात्रा पर या किसी काम के द्वारा जाना चाहते हैं तो आपको उसमें भी लाभ मिलेगा। विद्यार्थियों को इस वर्ष परीक्षा में सफलता मिलेगी, लेकिन लड़कियों से दूर रहें। जिन लड़कियों की शादी में रुकावट आएगी, थोड़ा वाहन सावधानी से चलाएँ, वरना चोट फैट लगने का भी डर है। घर परिवार में कुछ बातों को लेकर टेंशन भी हो सकती है, किसी से लड़ाई झगड़ा भी बन सकता है। थोड़ा वाणी पर संयम बनाकर रखें। प्यार करने वाले कुछ समय के लिए एक दूसरे से नाराज हो सकते हैं। पति पत्नी में भी थोड़ा गुस्सा या नशा होने का कारण थोड़ा कलेश बढ़ सकता है। बाकी आपको थोड़े समय बाद राहत मिलेगी। कुछ घर में शुभ कार्य होंगे, लेकिन पहले राहु ग्रह का जाप कराएँ, तब कोई नया कार्य करें। वाहन व्यापार लगाया हुआ धन बेकार जाएगा, इसलिए आप जो भी काम करें बड़े सोच विचार के साथ करें, आपको लाभ मिलेगा। आप पारिवारिक में पार्टनरी या दोस्ती में मिलकर कभी भी काम नहीं करें, क्योंकि आपके साथ धोखा हो सकता है। आपके कुछ मित्र आपको किसी भी समस्या में फंसा सकते हैं। लड़कियों से छेड़छाड़ ना करें, वरना जेल जाने तक नौबत आ सकती है। दोस्तों, अब मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए जाता हूँ। लेकिन दोस्तों, अगर आपको हमारी ये ऑडियो या वीडियो आपको पसंद आए, अच्छी लगे तो आप इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और जो भी आपकी समस्या है मुझे कमेंट करें। अच्छा दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी को जाते हुए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।